Hello everyone, आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे कि buy और purchase में क्या difference है तो चलिए वीडियो को start करते हैं buy और purchase जब हम कोई भी चीज़ खरीते हैं चाहे वो online हो या offline हो कोई छोटी चीज़ खरीते हैं या कोई बड़ी चीज़ खरीते हैं तो हम English में दो वर्ड का यूज करते हैं तो पहला है हमारा buy और दूसरा हमारा purchase अब चलिए इन दोनों में difference जानते हैं buy buy का मतलब होता जब हम कम मांतरा में किसी चीज़ को खरीते हैं तो हम उसमें buy का यूज करते हैं यानि कि जो चीज हम daily खरीते हैं जैसे साबुन हुआ, सबजियां हुई, फल हो गए, तूटपेश्ट हो गया तो इन सब को जब हम खरीते हैं तो उस समय हम buy का यूज करते हैं purchase का नहीं और अगला है हमारा purchase जब हम कोई चीज को बड़ी मांतरा में खरीते हैं पर उसे हम daily नहीं खरीते हैं या साल में एक बार खरीते हैं जब वो खासकर महंगी हो या costly हो तो उस चीज को खरीदने के लिए हम purchase का यूज करेंगे अगर हम साधारन भासा में कहें तो जब हम किसी चीज को daily खरीते हैं तो वहाँ पे हम buy का यूज करते हैं लेकिन जब कोई चीज महंगी होती है या उसे हम daily नहीं खरी सकते तो उस जगा पे हम purchase का यूज करते हैं ये difference होता है buy और purchase में I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी ऐसे ही और informative वीडियो को जानने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को press करें